एक बार जंग के टाइम आर्वी के जवान बॉर्डर पर तैनात रहते हैं तभी एक जवान रोने लगता है कारण पुछने पर उसने बताया कि उसे मा की याद आ रही है तभी दूसरा जवान उससे कहता है कि याद तो मुझे भी आ रही है पर ये धर्ती मा भी तो हमारी मा ही है तभी तीसरा जवान अपने बेटे के बारे में बताते हुए कहता है कि इस बार भी मैं दिवाली अपने बेटे के साथ नहीं मना पाऊंगा तबी ये जवान कहता है कि कारियन वार के बाद जब मैं घर वापस आया तो मेरी मा मर चुकी थी तब से मैं इसी मा की सेवा कर रहा हूँ और फिर पहले वाले से कहता है कि तुम्हारी तो दो दो मा हैं और तुम तो फौजी हो और फौजी रोते नहीं तभी दूसरा जवान कहता है तभी इसी लिए सब हमें पत्थर दिल कहते हैं तभी ये तीनों बॉर्डर छोड़कर भाग जाते हैं और तभी दुश्मन को इनके बातों की जानकारी मिलती है और वो बॉर्डर पार कर इंडिया में खुश जाते हैं लेकिन तभी तीनों जवान इनके पीछे आ जाते हैं क्योंकि दिन के समय की गई सारी बाते इनके प्लान का एक हिस्सा थी और ये तीनों दुश्मनों को बॉर्डर पर ही मार गिराते हैं